पिछली क्लास में हमने क्या किया था, एक तो Forest Utilization का जो जनरल होता है कि डेफिनेशन क्या है Forest Utilization की, उसे समझ लिया था। इसके बाद हमने यहाँ पर पेड़ जो थे अपने उनको काट लिया था, काट तो लिया और इसके बाद काटने के बाद हमने क्या किया था, कन्वर्जन किया था उनका। तो यहाँ पर कटिंग से जो रिलेटेड जो फिलिंग रूल्स थे उन्हें देख लिया था, फिलिंग रूल और उससे रिलेटेड जो इश्यूज थे। दूसरा जो इम्पोर्टेंट पॉइंट देखा था वो था इनका वेस्टेज का। जो वेस्टेज अपना है ये लगभग 55% तक जा रहा था। अब ठीक है, यहाँ पर हमने क्या कर रखा है, पेड़ों को काट तो लिया है। अब उसका अगला स्टेप क्या होगा, उन्हें उस जंगल से निकाल करके डिपो तक ले आना। डिपो कुछ भी हो सकता है, दो तीन टाइप के डिपो होते हैं। तो दूसरा जो हिस्सा है वो है ट्रांसपोर्टेशन का। तो यहाँ पर एक तो अपन इस वीडियो में देखेंगे ट्रांसपोर्टेशन वाला पार्ट, दूसरा देखेंगे इसके ये स्टोरेज यानी कि डिपो वाला पार्ट। और इसके बाद डिपो में इन वुड्स के साथ क्या किया जाएगा, इसका किया जाता है सेग्रीगेशन, उनको प्रिजर्वेशन, जो इनके साथ ट्रीटमेंट किया जाएगा, खासकर इसके जो डिफेक्ट वगैरह हैं तो डिफेक्ट्स वगैरह की स्टडी यहाँ कर लेंगे। अभी तक के ये दो वीडियो तक का जो हिस्सा रहेगा ये थोड़ा ऐसा हिस्सा है Forest Utilization का जिस पे क्वेश्चन थोड़े कम आते हैं, लेकिन आगे के जो चार वीडियो हैं उन पे ही पूरा दारोमदार जो है वो उन्हीं पे है। लगभग 90% जो Forest Utilization के क्वेश्चंस हैं वो रिमेनिंग चार पे ही आएँगे, तो उन्हें बहुत ही ज़्यादा सीरियस लेके चलना है आपको। और अगर इम्पोर्टेंस की बोला जाए तो Forest Utilization अकेला ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें क्वेश्चन सिल्वीकल्चर के बराबर आते हैं और लगभग अराउंड 20 क्वेश्चन इससे आपके आ जाएँगे। काफ़ी बड़ा है तो टाइम लगता है इसे, लेकिन 20 क्वेश्चन इससे आ जाते हैं, इजीली आते हैं इतने। 100 की बोल रहा हूँ तो आपके भी लगभग 20 से 22 के समथिंग आ ही जाएँगे राजस्थान में। अब अपना पहला चलते हैं ट्रांसपोर्टेशन। तो ट्रांसपोर्टेशन को थोड़ा आसान बनाने के लिए, जैसे आज के टाइम पे हमारी ये क्या है, रोड पे है, मीन्स रोड है, ट्रेन है, तो ये तो है लैंड वाली ट्रांसपोर्टेशन। कुछ है वाटर ट्रांसपोर्टेशन है जो शिपिंग चलती है, और कुछ एयर चलती है अपनी। तो इसी टाइप से जो हमारे फॉरेस्ट है उसमें भी यही तीन टाइप की ट्रांसपोर्टेशन है। अब इनको अगर बेसिकली डिवाइड कर दिया जाए तो हम दो पार्ट से ब-, कर सकते हैं। एक तो होता है माइनर, माइनर का मतलब जो बहुत ही छोटी डिस्टेंस के लिए किया जा रहा है, जैसे कि ऑफ रोड होते हैं, 5 किलोमीटर, 10 किलोमीटर, या 10 किलोमीटर तो बहुत हो जाता है, ये आधा किलोमीटर 1 किलोमीटर वाला। ये आधा ये कैसा होता है कि जैसे आपके पास ये एक ब्लॉक है या एनुअल कूप है जिसमें कटिंग का काम चल रहा है, एनुअल कूप ले लो जिसमें फिलिंग का काम चल रहा है। अब क्या किया जाएगा, ये जो एरिया है ये बिल्कुल ऐसा तो है नहीं कि हाईवे से लगा है, रोड जो है फॉरेस्ट रोड, भले ही वो लगभग टेम्परेरी रोड होगा, परमानेंट तो मिलेगा नहीं। तो यहाँ से ये जो गधे हैं वगैरह हैं उनके थ्रू लेकर के यहाँ से लेके आएँगे ये रोड के किनारे तक। यहाँ पर एक छोटा सा डिपो बना लेते हैं, थोड़ा स्टोर हाउस था, जिसे क्या बोलते हैं अपन, डिपो ही बोलेंगे, लेकिन इसे बोलते हैं फॉरेस्ट डिपोट। डिपोट पढ़ेंगे यानी कि स्टोरेज वाला पार्ट पढ़ेंगे तब आपको आ जाएगा। तो ये जो इस टाइप का ट्रांसपोर्टेशन है जो आधा किलोमीटर है, पॉइंट फाइव किलोमीटर है या एक किलोमीटर का है, तो इस टाइप की जो कंडीशन है इनको बोलते हैं अपन माइनर ट्रांसपोर्टेशन। और मेजर क्या हुआ, अब यहाँ से ये फॉरेस्ट डिपोट से लेकर के फिर आप कहीं दिल्ली लेके जा रहे हो, मुंबई लेके जा रहे हो, तो जो मेजर है जहाँ पर बड़ा लंबी डिस्टेंस का कवर किया जाता है, 500 किलोमीटर, 1000 किलोमीटर, तो ये सब के सब आ जाते हैं मेजर मेजर ट्रांसपोर्टेशन में। अब ट्रांसपोर्टेशन की देखा जाए तो सबसे पहले तो देखते हैं लैंड ट्रांसपोर्टेशन। लैंड ट्रांसपोर्टेशन में हम किससे करेंगे, खासकर जो फॉरेस्ट एरिया में हम करते हैं। एक तो अपन जैसे एनिमल वगैरह को यूज करते हैं, बुलक कार्ट है। अब ये क्या है, स्नो वाले हैं, जैसे कॉनिफर्स के लिए करते हैं, कहाँ अपने कनाडा वाले हैं या रसिया वाले हैं, तो उनके यहाँ जो कॉनिफर कॉनिफर्स जो है वहाँ जो स्नो है वो एक अच्छी स्लाइडिंग फोर्स दे देता है, मतलब उसका फ्रिक्शन नहीं होता है। अपने जो पहिए लगे होते हैं उसका पर्पज़ क्या है, पर्पज़ तो यही है ना कि फ्रिक्शन कम हो, ज़मीन के साथ फ्रिक्शन कम हो तो मूवमेंट आसान हो जाए। तो यहाँ पर इनको जब आइस नीचे फ्रिक्शन नहीं दे रही है तो ये डायरेक्ट लकड़ी से काम चला लेते हैं, सीधा स्लेट सी बना देते हैं और काम हो जाता है इनका। तो इस टाइप का कुछ मैं और मेथड क्या हो सकते हैं अपन, जैसे कि ट्रक से लेके जाते हैं ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है। तो हो क्या सकता है, अपने पास मैन खुद ही दो आदमी पकड़ के लेके चले गए, या फिर एनिमल को यूज कर लिया, गधों को यूज कर लिया, बुलक कार्ट कर लिया, ड्रैगिंग खचोर के लेके जा रहे हो। वो जो आपको पिकरून बताया था उसमें ऐसा जैसे वुड लिया, इसमें उन्होंने एक पिकरून फंसाया और ये खचोर के लिए चलेगा। अब ये खचोर के लेके जाना ये कब होगा, कुछ ही डिस्टेंस का होगा, थोड़ा बहुत सौ मीटर डेढ़ सौ मीटर तब ये हो सकता है। रोलिंग मतलब उसके घूम घुमा घुमा के लेके जा रहे हो, खचोर के लेके जा रहे हो, ये बका के जो है स्काइडिंग वगैरह, फॉरेस्ट ट्रक वगैरह। तो ये क्या हुआ अपने लैंड ट्रांसपोर्टेशन, जो ट्रांसपोर्टेशन ज़मीन के ऊपर होता है। लेकिन क्योंकि जो लैंड ट्रांसपोर्टेशन है, सपोज चाहे आप एनिमल ले लो या बुलक कार्ट वगैरह ले लो या ह्यूमन बीइंग ले लो, ये जो भी करेगा, पहला तो इसके साथ इशू है कि लैंड ट्रांसपोर्टेशन कॉस्टली पड़ता है हमें। अगर ट्रक के थ्रू करोगे तो पेट्रोल तो डीजल तो लगेगा ना इसका, और दूसरा इसको जो वर्कर है उसको सैलरी देनी पड़ेगी, और इसकी ट्रक की एक लिमिट है, एक लिमिट से ज़्यादा ट्रक लोड नहीं ले सकता है। तो इसका फिर एक दूसरा तरीका है, वो होता है अपना वाटर ट्रांसपोर्टेशन का।
जो थोड़ा सस्ता पड़ता है। मतलब ऐसा समझ लो कि यहाँ पर जहाँ एक रुपया लग रहा है किसी यूनिट को ये वुड को ट्रांसपोर्ट में, वहीं यहाँ पर मुश्किल से पॉइंट वन मतलब दस पैसे के समथिंग लग रही है। मतलब उससे लगभग नाइन्टी परसेंट सस्ता है वाटर ट्रांसपोर्टेशन। तो ब्रिटिश जो थे उन्होंने भी वाटर को काफ़ी ज़्यादा प्रमोट किया। अब वाटर ट्रांसपोर्टेशन के तीन तरीके होते हैं बेसिकली। उनमें पहला आता है अपना फ्लोटिंग, जैसे कि नाम ही है फ्लोट का मतलब तैरना। फ्लोट का मतलब तैरना। तो इसमें क्या है कि हमारी ऐसी लकड़ी जो खासकर जो बहुत ही लाइट है, मतलब वैसे तो जो लकड़ियाँ हैं उनकी जो डेंसिटी है वो पानी से थोड़ी कम ही होती है, क्योंकि 90 परसेंट वाटर है, फिर उनके बीच में स्पेस वगैरह होता है। लेकिन आपने कभी स्पेसिफिक ग्रेविटी देखी हो कि मीन्स एक यूनिट जो लकड़ी का, एक यूनिट वॉल्यूम में लकड़ी का जो वेट है और उसी यूनिट वॉल्यूम में वाटर का जो वेट है, उनके बीच का कंपैरिजन होता है इसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी। तो अगर इसकी बहुत ही कम है, मतलब लकड़ी बहुत लाइट है, जैसे कि कॉनीफर्स, तो कॉनीफर्स जैसी लकड़ी को पानी में फ्लोट करना बहुत आसान होता है, क्योंकि इन्हें तो थोड़ा भी पानी मिल जाए ये आसानी से फ्लोट कर जाते हैं। जबकि टीक जैसी लकड़ी है उसे थोड़ा फ्लोट करने के लिए ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है। तो ये जो फ्लोटिंग मेथड है ये हम कॉनीफर्स के लिए ज़्यादा यूज़ करते हैं। अब फ्लोटिंग कैसे कर सकते हो? एक तो वो एरिया है जहाँ आपके पास नदी है, मतलब जंगल के पास नदी है, तो आप पेड़ को काटोगे और नदी में डाल दोगे और नीचे एरिया में लिए जाओगे। इसे बोलते हैं रिवर फ्लोटिंग या फ्री फ्लोटिंग। इसकी एक स्टोरी बता देता हूँ। महाराष्ट्र है, ये मैं महाराष्ट्र का नक्शा बना देता हूँ, थोड़ा गड़बड़ है, ठीक है। इसका ये रीजन है चंद्रपुर वाला रीजन। अब चंद्रपुर की जो फॉरेस्ट है वहाँ पर क्या होता है कि ट्राइबल्स बहुत है, नक्सली बहुत है। ये नक्सली वाले इनका नेक्सस चलता है, तो ये क्या करते हैं, ये फॉरेस्ट एरिया ले लो, इससे जा रही है नदी। अब अगर इन्होंने मान के चलो इलीगल लकड़ी को काटा, तो इलीगल लकड़ी कहीं ना कहीं किसी न किसी रोड से जाएगी, और रोड से जाएगी तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट उसे पकड़ लेगा। तो ये क्या करते हैं, और दूसरा एक और इशू कि जो डीप फॉरेस्ट एरिया है वहाँ पर तो रोड होते नहीं है, तो रोड से वहाँ पर भी एक डिफ़िकल्टी है, लेकिन अक्सर वहाँ पर नदी वगैरह मिल जाती हैं। तो ये क्या करते हैं कि रात में लकड़ी की अवैध रूप से करते हैं कटाई, और बाद में ट्राइबल्स को दे दिया, या वो नक्सली वाले जो नेक्सस है वो लोग यहाँ रात में डालेंगे लकड़ियाँ इसमें। और क्योंकि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट भी होशियार है तो वो भी कई बार वाचिंग करता रहता है। तो ये क्या करते हैं कि रात में यहाँ पानी में लकड़ी डाल देंगे, चार पांच लकड़ियों को रस्सी से बांधा, उसके ऊपर एक आदमी चढ़ गया और नदी नदी के थ्रू ये जंगल के बाहर लेके आ गए। अब ये रिवर चली जाती है आंध्र प्रदेश में, उधर सिटी तो पकड़ना नहीं है ना, जैसे ये महाराष्ट्र बॉर्डर कर गए क्रॉस, उधर आंध्र प्रदेश में पहुँचे किसी विलेज के पास और वहाँ पर इन्हें लगा ली साइड में और ट्रक पे चढ़ा ली। तो ये एक इलीगल है, लेकिन कहने का मतलब था कि ये किस टाइप से रिवर फ्लोटिंग है, ये कैसे करती है, आपको ये समझ में आ गया होगा।
तो इसे रिवर फ्लोटिंग भी बोलते हैं, इसे स्वीपिंग भी बोलते हैं या फ्री फ्लोटिंग भी बोलते हैं, क्योंकि इसमें जो फ्लोटिंग है वो लगभग फ्री सी होती है। अब जैसे फ्री फ्लोटिंग कब बोलते हैं, जैसे मैंने आपसे बोल दिया कि यहाँ पर उस उन्होंने लकड़ी डाल दी और उस पर तीन चार तीन चार का गट्ठा बना के उस पर चढ़ जाते हैं। कभी बारी क्या करते हैं कि एक काम करो, जब फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का थोड़ा रात में जो गार्ड है वो लाइट लेके खड़े रहते हैं, तो इनका एक ही काम है, रात में यहाँ से हज़ार पेड़ों को काट के डाल दिया। अब अगर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को दिख भी गया तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कई बार तो पता नहीं पड़ पाता कि कितने लोग निकल गए कितने नहीं, क्योंकि हमेशा पता नहीं होता है। और अगर हज़ार यहाँ से निकले तो यहाँ तक कम से कम कुछ नहीं तो चार सौ तो पहुँच ही जाएँगे अगर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने भी पकड़ लिया। यहाँ पर वो रोक लेते हैं। तो जो लॉग है वो फ्रीली जा रहे हैं, कुछ इधर उधर किनारों पर लग जाएँगे, लगे रहने तो। कहने का मतलब उन्होंने सोच लिया कि हम सौ पेड़ का हज़ार पेड़ काटेंगे, चार सौ तो उस गांव तक पहुंच ही जाएंगे। एक बार फॉरेस्ट से बाहर निकल गया फिर तो वो प्रॉपर्टी उनके फादर की है। तो इस टाइप का चल रहा है। तो इसमें क्या है, फ्री फ्लोटिंग मतलब जो टिम्बर है उसे नदी में डाल दिया और वो फ्रीली मूव कर रहा है, तो इसलिए भी इसे फ्री फ्लोटिंग या स्वीपिंग करते हैं। लेकिन आपको मेन टर्म याद रखना है कि रिवर फ्लोटिंग भी इसी को बोलते हैं। अब दूसरा क्या होता है, बहुत सारे ऐसे एरिया है जहाँ पर इस टाइप की रिवर नहीं मिल पाती हैं, खासकर यूरोपियन वाले हैं तो आलसी तो पहले ही होते हैं, तो कुछ ना कुछ दिमाग लगाएंगे। तो वो क्या कर देते हैं कि जो कॉनिफर्स फॉरेस्ट, ये पूरे पूरे कॉनिफर्स दिख रहा है, तो जहाँ से एक्सट्रैक्ट करना, सपोज एक्सट्रैक्ट कहीं इधर अंदर से कर रहे हैं ये, तो ये क्या करते हैं कि वहाँ से पूरी एक ऐसी पटरी सी बना के ले आते हैं ये टनल, और इस टनल में उधर से कोई नदी नाले का पंप लेकर के पानी चढ़ा रहे होंगे, उस पानी के थ्रू ये मूव करके यहाँ पर पानी आ रहा होगा और टिम्बर उधर से फेंकते जाएंगे, तो इसमें ट्रेन के थ्रू सीधे धड़धड़ाते एक दूसरे के, जैसे छोटे बच्चे नहीं होते एक दूसरे के कंधे पे होकर ट्रेन बना के घूमते हैं गोल गोल भू करते हुए, तो बस वैसे ही ये चले आएंगे टिम्बर अपने। अब इसके लिए वही है कि देखो जो रिवर फ्लोटिंग, इसमें तो भारी टिम्बर भी आ सकता है, लेकिन इसमें क्योंकि पानी इतना ज़्यादा नहीं होता है तो सॉफ्ट वुड वाले ही आ पाते हैं। इसको बोलते हैं टेलीस्कोपिक फ्लोटिंग। तो फ्लोटिंग की बात की जाए तो आपको यहाँ पर दो टाइप की फ्लोटिंग हो गई, एक रिवर फ्लोटिंग और दूसरा टेलीस्कोपिक फ्लोटिंग। ये पिक्चर बताना भूल गया, ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे अपन सन सिटी वगैरह में जाते हैं या वाटर पार्क में जाते हैं, तो जब आप ऊपर से यहाँ पर नीचे फ्लोट करते हो ना, बिल्कुल ये टिम्बर उसी टाइप के फ्लोट करते हुए धड़ाम से आते हैं यहाँ। अब फ्लोटिंग के बाद दूसरा आता है वो है राफ्टिंग, राफ्टिंग एंड बूम। देखो फ्लोटिंग में हम क्या करते हैं, एक एक या दो दो टिम्बर को कर दिया, पाँच पाँच दस दस को कर दिया, इससे ज़्यादा नहीं कर पाते हैं। लेकिन मान लो आप जब गवर्नमेंट लेवल पर काम करते हो तो आपके पास कैपेबिलिटीज़ होती है कि आप एक साथ लाखों की तादाद में आप टिम्बर को लेके जाओ, लाख न सही टेन थाउजेंड तो सही, तो टेन थाउजेंड आप लेके जाओ। इसका पर्पज़ यही होता है कि ठीक है थोड़ा स्लोली पहुंचोगे, लेकिन जो कॉस्ट इफेक्टिव है वो ज़्यादा है। जैसे कि ये एक बहुत बड़ी राफ्ट है, लकड़ी की राफ्ट है, इसमें कितने लोग लगे हैं, एक ये लगा है, एक ये लगा है और एक ये है। ये पीछे बैक वाला पीछे से कंट्रोल कर रहा है, ये आगे से कंट्रोल कर रहा है, ये साइड वाला जो है ये इसको मूवमेंट करेगा कि किस टाइप से चले, मीन्स बीच में कहीं टकरा ना जाए। तो अब यहाँ पर तीन है, तीन बोट पे अगर हर बोट पे दो लोग काम कर रहे हैं तो यहाँ पर केवल सिक्स लोग हैं जो इतना बड़ा हैवी टिम्बर को मूव कर रहा है। यही अगर वो रोड से करते तो इसी के लिए उन्हें पचास ट्रक लग जाते। पचास ट्रक में कितने, एक ड्राइवर और वो तो सौ लोग वर्कर लगते, जबकि यहाँ पर छः वर्कर काम कर रहा है, तो बहुत ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव हो गया। लेकिन जो राफ्टिंग है, अब इन, तो इस टाइप से ये बनाते हैं तो पहले हमें देखनी होती है कि राफ्टिंग की स्ट्रक्चर क्या होती है। सबसे पहले क्या करते हैं कि अपने पास जैसे एक लॉग लिया, फिर दूसरा लॉग लिया, तो ऐसे लगभग आठ दस लॉगों को लेकर के इनका एक बनाते हैं हम गट्ठा, रस्सी से ऐसे बांध दिया। तो उस जो रस्सी से बांध देते हैं खासकर वायर से, तो उसे हम बोलते हैं बंडल। जैसे यहाँ पर इन्होंने इसे बांध दिया इसे, तो ये अपनी क्या है, ये बंडल है। अब इसके बाद क्या करेंगे, फिर एक बंडल है, दूसरा बंडल इसके साइड में रहा, तीसरा बंडल इसके साइड में रहा। तो इस टाइप से आठ दस बंडलों को इकट्ठा फिर बांध देते हैं, उसे बोलते हैं सेक्शन। तो इस टाइप से ये जैसे ये जो बंडल थे इन्होंने लगभग जो भी हैं पंद्रह बीस दिख रहा है, इनको मिला करके यहाँ पर बना दिया सेक्शन। फिर क्या करेंगे, एक सेक्शन जो है ये रहा, दूसरा सेक्शन पीछे है, तीसरा सेक्शन उसके पीछे है। तो इस टाइप से तीन चार सेक्शन है, इनको मिला के यहाँ पर आपको चार सेक्शन दिख रहे हैं, तीसरा और ये चौथा। तो इनसे मिलके बनी राफ्ट। यूजुअली एक राफ्ट में दस सेक्शन होते हैं, कितने भी हो सकते हैं, डिपेंड करता है कि हमारे पास जो रिवर है वो कैसी है। तो अपनी स्ट्रक्चर देखो, सबसे नीचे बेसिक यूनिट है बंडल, उसके ऊपर है सेक्शन और उसके ऊपर है राफ्ट। और बंडल से भी नीचे क्या आ जाता है अपना, जो अपना स्टेम है वो, मतलब लॉग, लॉग। तो ये बातें तीन आपको याद रखना है किसमें, राफ्टिंग में। अब देख लेते हैं राफ्टिंग के टाइप्स। ये डिपेंड करता है कि जिसकी हम राफ्टिंग कर रहे हैं वो क्या है। अगर हम उसे लॉग को राफ्ट कर रहे हैं तो हम उसे बोलते हैं लॉग राफ्टिंग।
अगर सपोज जो फॉरेस्ट एरिया उसी में हमने लॉग को काट लिया और उसे साउंड टिम्बर मतलब कटा हुआ टिम्बर है उसे कन्वर्ट कर लिया उसको, इसके बाद हम उसको यहाँ पर राफ्टिंग कर रहे हैं तो उसे हम बोलते हैं साउंड टिम्बर राफ्ट। या फिर अगर टिम्बर ना होकर के बम्बू के बंडल हैं, बम्बू के कल्म्स हैं, तो उसे हम बोलेंगे बम्बू राफ्ट। यहाँ पर अपना जो इम्पोर्टेंस है वो यही देखना है, एक तो कि बम्बू राफ्ट का क्या होता है और दूसरा लॉग राफ्ट का। यूजुअली हम क्योंकि एक लॉग और दूसरे लॉग को ऐसे पाँच दस को मिला के बंडल जैसी चीज़ों में नहीं फंसते हैं, क्योंकि जब बड़े होते हैं तो, तो इन चीज़ों पर ध्यान नहीं दिया जाता। तो क्या करते हैं कि लगभग 16 से 20 लॉग को लेते हैं और उनका बनाते हैं एक सेक्शन, और फिर ऐसे 6 से 10 सेक्शन को लेकर के बनाते हैं एक राफ्ट, जिसे बोलते हैं अपन एक लॉग राफ्ट। तो अगर यहाँ पर सपोज सेक्शन जो है उसमें ले लिए आपने सपोज 10 और यहाँ पर आपके 10 सेक्शन है, मतलब एक सेक्शन में 10 लॉग और 10 सेक्शन है, तो आपके कितने एक, एक राफ्ट में कितने लॉग हो गए, वो हो गए 100। अब अगर यहाँ पर आपने 20 ले लिए और यहाँ पर आपके 10 हैं तो ये हो गए 200। मीन्स अराउंड देख लिया जाए तो अपने 100 से 200 के समथिंग लॉग एक राफ्ट में होते हैं। ये एक एवरेज है, इससे ऊंच नीच होती है, बट हमें एक एवरेज से काम चलना होता है। और अपने एमसीक्यू में यही आ जाता है कि लगभग एक स्टैंडर्ड लॉग राफ्ट में कितने लॉग्स होंगे, तो उसका आंसर जाएगा 100 से 200 तक। उसी टाइप से अपना जो बम्बू राफ्ट है उस पर भी क्वेश्चन आते हैं। अब बम्बू राफ्ट के साथ देखो, यहाँ पर क्या होगा, लगभग सेक्शन कितने होते हैं 10। तो यहाँ पर जो एक बंडल है, यहाँ पर क्या होगा, अपन लगभग दस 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 कलम जो है उनका लगभग बंडल बनाते हैं और लगभग 100 बंडल का एक सेक्शन बनाएंगे। तो इस टाइप से टोटल चलता है। तो यहाँ एक राफ्ट में 10 सेक्शन होंगे, 10 सेक्शन होंगे एक राफ्ट में, और एक सेक्शन में 10 बंडल होंगे और हर बंडल में लगभग 100 बम्बू होंगे। तो इस टाइप से आपकी जो बम्बू की एक राफ्ट है उसमें आते हैं 10,000 कलम। ये कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि एक जो बम्बू की राफ्ट होती है उसमें कितने कलम होते हैं। तो इसका पहले ये मैथ जो था उसे दोबारा देखो। यहाँ पर बम्बू के क्या है, कलम है। कलम ऐसे हमने लिए 100 कलम, 100 कलम्स, उनको लेकर के क्या बनाया, एक बंडल। फिर ऐसे 10 बंडलों को इकट्ठा किया, 1 2 3 4 5, और ऐसे ही यहाँ पर कर दिए। तो ऐसे 10 बंडल का बनाया अपन एक सेक्शन, तो 100 इंटू दस, और ऐसे ही 10 सेक्शन जो लेंगे एक इस टाइप के, तब अपनी एक बनेगी बम्बू की राफ्ट। तो यहाँ पर फिर क्या होगा, इसी टाइप का 10 सेक्शन, तो ये अपना आएगा 10,000। इसको याद रखना। और फिर ये पूछा जाता है कि कितने सेक्शन से मिलकर बनती है, तो 10, और ये कितने बंडल होते हैं 10, और एक में कितने कलम होते हैं, एक बंडल में कितने कलम होते हैं, तो 100।
ये नया भी रहा है, लेकिन ये टेन थाउजेंड तो याद रखना ही रखना है। अब यहाँ पर एक है क्वेश्चन जैसे कि in bamboo raft bamboo bundle consist how many column. तो बम्बू का जो बंडल है उसमें लगभग जैसे मैंने बोला सौ कलम होते हैं, वो एक सौ एवरेज है, पचास से सौ हो सकते हैं। डिपेंड ये करता है कि आप कितना, अगर पचास कलम कर दोगे तो फिर एक सेक्शन में बंडल थोड़े बढ़ जाएंगे, मतलब नंबर ऑफ बंडल बढ़ जाएंगे पर section. In how many section in bamboo raft, तो अपने होते हैं दस सेक्शन। अब वो दस से पंद्रह हो सकते हैं, ज़्यादा इसमें या पचास से सौ ऐसे नहीं हो सकते, दस से पंद्रह हो सकते हैं। तो एक एवरेज देखा जाए तो एक बम्बू राफ्ट में होंगे टेन थाउजेंड। अब डिपेंड करता है, मैंने जैसे बोला कि डिपेंड ये करता है कि आपके पास जो रिवर है वो कितनी बड़ी है। बड़ी रिवर में ज़्यादा लंबे सेक्शन को या ज़्यादा बड़ी राफ्ट को ले जाया जा सकता है, और छोटी रिवर है तो वहाँ पर छोटी ही होते हैं। अब ये जो राफ्ट है अपनी, इसके साथ एक बात और समझ लो कि लेके कैसे जाते हैं। जैसे यहाँ पर अपने यहाँ इंडिया की बात की जाए तो इन्होंने क्या किया कि अपनी जो एक एक सेक्शन करके ये जो ट्रेन सी चैन बना ली, यहाँ पर क्या करते हैं जनरली एक आदमी इधर खड़ा हो जाता है, एक इधर खड़ा हो जाता है, दूसरा इधर और दूसरा इधर, और लगा लेते हैं ऑल इंडिया रेडियो। तो इनके पास होते हैं बड़े बड़े बम्बू बांस। तो इससे क्या करते हैं ये इसको कि ये जब नदी में जाती है तो ये उसे किनारे नहीं लगने देते हैं, इसे इसको किनारे से नहीं टच होने देते, बस यही इनका काम है। और ये पीछे वाले हैं वो इसकी पूंछ की तरह ये हैंडल करते हैं कि ये पीछे से ना, ना टकराए, क्योंकि अगर ये ट्रेन पीछे कहीं किनारे से लग गई ना तो ये फिर बीच से टूटने का डर रहता है। और कभी-कभी बीच में अगर ये बड़ी हुई तो बीच में भी दो ऐसे खड़े होंगे, फिर ये एक दूसरे को गाना गाते हुए गुनगुनाते हुए चलते हैं आराम से। इनके पास कोई काम नहीं होता है, इनका टारगेट होता है पाँच छः दिन में नीचे के टाउन में पहुंच जाना। तो ये पाँच छः दिन तक आराम से उसी पे खाना बनाते हैं, उसी पे सोते हैं, सब कुछ उसी पे चलता है इनका। तो इस टाइप से पहुंच जाते हैं। अब यहाँ एक बात और है, आपने राफ्ट तो कर दी, लेकिन इस ट्रेन में जो अपनी चल रही है इसमें ब्रेक भी तो होना चाहिए। यहाँ पानी में तो कोई ब्रेक है नहीं, वो बम्बू से इतना बड़ा जो पीछे से एकदम एक बार जब धार में इसकी रफ्तार पकड़ लेती है तो ये बांस से कितना भी लगाए नहीं रुक पाती है। अगर इसने सपोज यहाँ पर कहीं बांस से बम्बू को रोकने की ट्राई किया इसको, तो चलो ये टिक जाएगी, तो फिर इसकी पीछे उल्टी हो जाती है ये राफ्ट, मतलब ये आगे वाला यहाँ रह गया और पीछे वाला हिस्सा है वो आगे रफ्तार में चला जाता है, फिर दिक्कतें आ जाती, तो ये रुकती नहीं है। उसके लिए दूसरे स्ट्रक्चर खड़ी गई जिसे बोलते हैं बूम। बूम एक डच वर्ड है जिसका मतलब है फ्लोटिंग ऑब्स्ट्रक्शन। ये जो बूम है वो राफ्टिंग में भी यूज करते हैं, और जो इससे पहले कर रहे थे फ्लोटिंग, जो फ्री फ्लोटिंग कर रहे थे जिसमें रिवर फ्लोटिंग था या टेलीस्कोपिक फ्लोटिंग था, उसमें भी बूम यूज की जाती है। बूम का पर्पज होता है कि जैसे जो नदी आ रही हैं, खासकर पहाड़ियों की तरफ से आ रही हैं नदियाँ, काफ़ी अच्छी स्पीड में होती हैं, उनमें अपनी लॉग आराम से धड़ाम से चले आ रहे होते हैं।
तो यहाँ पर अपन नदी में क्या कर देते हैं, ऐसे पिलर खड़े कर देते हैं और ये पिलर को यहाँ पर बाँध रखा होता है, मतलब इस टाइप से कि ये देखो पानी तो नीचे से भी जाता है लेकिन अपनी लॉग जो है वो सरफेस पे ही होता है, तो ये जो है वो बाउंड्री सी बना देता है, तो जो भी लॉग इधर से आता है वो यहाँ पर टिक करके टिका रह जाता है इसी बूम पे, तो उसे रोकने का काम करते हैं। तो बूम के दो पर्पज हैं, या तो ये इसे यहाँ रोकने का काम करें या फिर इसको डायरेक्शन देने का काम करें। डायरेक्शन का केस में जैसे कि नदी है, आगे सपोज दो पार्ट में डिवाइड हो गई, ये ऊपर से नदी आ रही थी और इस टाइप के दो पार्ट में डिवाइड हो गई, तो हम चाहते हैं कि पूरा का पूरा जो अपनी लॉग आ रही है वो इसी में जाए, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ से एक ऐसी बूम बनाएँगे इस टाइप की। तो उससे क्या है कि ये पेड़ जो टकराएँगे, जो अपने लॉग आ रहे हैं वो इससे टकरा टकरा के वो इस साइड से ऐसे मूव कर जाएँगे और पानी तो सीधा चला ही जाएगा। तो इस टाइप के जो है ये है वन डायरेक्शन बूम, लेकिन ये उसे डायरेक्शन देने का काम कर रहा है। दूसरा इसी टाइप से हम टू डायरेक्शन पढ़ेंगे। अब यहाँ पर बूम पे क्वेश्चन देखो कि बूम है क्या, तो डच वर्ड है जिसका मतलब होता है फ्लोटिंग ऑब्स्टेकल। अब यहाँ पर लिखा है floating obstruction built across a river to intercept, collect और divert the floating timber from the stream is called. वो क्या है अपना बूम। अब बूम के कुछ टाइप हैं जैसे कि आप टाइम के बेस पे डिवाइड कर सकते हो, टाइम के हिसाब से कि जैसे आपने नदी में टेम्परेरी बूम बनाया है या परमानेंट। टेम्परेरी कैसे कि जैसे आपकी बारिश के टाइम पे आप हटा लेते हो बूम और फिर जैसी ही सर्दियाँ शुरू हो गई आपने फिर अपना बूम लगा लिया, क्योंकि अगर वो बूम जो है ज़्यादा मजबूत नहीं है और अगर छोड़ दिया तो वो बारिश में जब पानी बढ़ता है तो उसे बहा के ले जाएगा। तो इस टाइप का जो है वो टेम्परेरी है। और परमानेंट में मतलब आपने काफ़ी जो आपकी रिवर्स है या वर्क जो है, जो टिम्बर के ट्रांसपोर्टेशन का है वो साल भर वर्क होता है, तो आपने उसे परमानेंटली वहाँ पर फिक्स किया है, बहुत मेहनत की है, मतलब मेटल वगैरह को यूज करके उसे परमानेंटली मजबूती के साथ फिक्स कर दिया। दूसरा उसके यूज के बेस पे कि आप किस कर रहे हो, एक वन सिंगल आर्म या टू वे टू आर्म, ये इसका है कि जैसे अपनी नदी जा रही थी आपने ऐसा एक बूम लगा दिया, इसे बोलते हैं सिंगल आर्म क्योंकि इसमें एक ही बाँ है। इसका पर्पज़ क्या हो सकता है, या तो इन्हें रोकना हो सकता है, जैसे कि यहाँ पर इन्होंने ऐसा लगा दिया है बूम और यहाँ से जो लॉग आ रहे होंगे वो पूरे यहाँ स्टक हो गए, तो ये बूम जो है वो सिंगल आर्म या तो यहाँ पर ये इसने स्टक करने का काम किया यानी कि रोकने का काम किया, या फिर इसे डायरेक्शन देना होगा तो फिर यहाँ पर सपोज यहाँ पर कोई फैक्ट्री थी जो टिम्बर यूज कर रही थी, यहाँ से इन्होंने एक कैनाल बनाई थी, ये क्या कर रहे हैं कि जो बूम आ रहा है उसको यहाँ से जो राफ्ट आ रही है उसे यहाँ से डायरेक्शन लेके जाएँगे तो ये बूम उसे रोक लेगी और टिम्बर को आगे नहीं बहने देगी। तो आगे बह गया तो पकड़ेगा कौन, काम तो अपना यहीं का है तो वो यहीं से रोक लेती है। तो यह है सिंगल आर्म। दूसरी है जिसमें क्या करना है, हम इस टाइप की बूम की स्ट्रक्चर खड़ी कर देते जैसे आपको यहाँ पर दिखी थी। ये है टू आर्म, इसकी एक आर्म ये है, दूसरी आर्म ये है। तो इसका काम होता है कि जो सामने वाले टिम्बर आ रहे हैं वो या तो इधर जाए या इधर जाए, इसलिए इसे हम बोलते हैं वी शेप आर्म। ठीक है, इसमें जो दोनों के बीच में 40 डिग्री का एंगल होता है, हमें कोई लेना देना उससे है नहीं, वी शेप या डबल आर्म। तो यहाँ पर आपको बूम जो था वो समझ में आ गया। तो अभी तक अपन देख चुके हैं, एक तो फ्लोटिंग क्या होती है, दूसरा राफ्टिंग और बूम है वो देख चुके हैं, तीसरा होती है वेट स्लाइड। अब वेट स्लाइड का कंडीशन वो है कि ऐसी एरिया जो दलदल वाले हैं जहाँ पानी बहुत कम है, मतलब कम है, नाला वगैरह है, ज़्यादा पानी नहीं है, या वेटलैंड है। सबसे अच्छा एग्जाम्पल है वेटलैंड वाला। तो क्या देखो, लकड़ी को अगर आप खचोड़ते हो, उसे स्लाइड करते हो, तो अगर रॉक जो है मीन्स सॉइल जो है वो उसे फ्रिक्शन बहुत देता है, लेकिन अगर आप वेटलैंड जैसे में स्लाइड करोगे तो ये आसानी से स्लाइड हो जाती है। तो इसी के लिए खासकर अपने जो केरला वाला जो रीजन था या नीलगिरी के आसपास के जो रीजन थे वेस्टर्न घाट के, ब्रिटिश ने वहाँ पर यूज करना शुरू किया था ये वेट स्लाइड। इसमें ये क्या करते थे, इस टाइप का थोड़ी स्ट्रक्चर बना दी यहाँ पर जिससे पानी रोका जा सके और यहाँ पूरा एरिया को वेट मतलब पानी का भरा वाला कर दिया। फिर यहाँ जहाँ से जहाँ से इन्हें ये टिम्बर निकालना था काट के उन्हें डाल दिया, एलिफेंट को लिया और उनके साथ बाँध दिया। तो एक एलिफेंट जो पहले इतने बड़े लॉक को नहीं स्लाइड कर सकता था या नहीं ढो सकता था, अब ये आराम से जो इसकी कैपेबिलिटी थी उसकी डबल या ट्रिपल को आराम से स्लाइड करके लिए चला जाता है। तो ये रहा अपना वेट स्लाइड, जिसमें हम कहीं ना कहीं ग्रेविटी और वाटर दोनों को यूज़ कर लेते हैं। लेकिन ये भी पॉसिबल है कि वेट स्लाइड आप 100 किलोमीटर 150 किलोमीटर नहीं कर सकते हो। जो शॉर्ट डिस्टेंस है, आधा किलोमीटर एक दो किलोमीटर है, तो शॉर्ट डिस्टेंस तक ही से किया जा सकता है। अब यहाँ तक तो हमने लैंड पे कर लिया, वाटर पे कर लिया। अब यहाँ पर तीसरा वो है एरियल। एरियल में आते हैं रोप पे, खासकर ऐसे एरिया जो हिली या वैली वाले हैं। वैली वाले रीजन में क्या है कि आपके पास इतना सिस्टम नहीं होता है कि आप यहाँ पर रोड डाल सको और रोड डाल करके यहाँ के टिम्बर को यहाँ लेके आ जाओ, क्योंकि पहले ट्रक यहाँ से उतरेगा फिर इधर चढ़ेगा और फिर उसके लिए रोड होना चाहिए। तो ये चीज़ें काफ़ी डिफ़िकल्ट होती हैं। तो इसके लिए इन्होंने एक, एक तरीका निकाला, वो ये है कि हम यहाँ पर एक टावर खड़ा कर दें, दूसरा यहाँ पर एयरटेल का टावर खड़ा कर दें, और यहाँ से रोप वे के थ्रू हम पूरा का पूरा जो टिम्बर है यहाँ पर टिम्बर एक कलेक्ट करेंगे, इसे रोप वे के थ्रू इस पॉइंट पे पहुँचा देंगे और यहाँ से फिर हम ट्रांसपोर्टेशन कर देंगे।
तो ये जैसे रोप वे है, रोप वे के थ्रू यहाँ पर दिख रहा है कि ये इंडिया इंडिया का ही है कि यहाँ पर जो ब्रिटिश टाइम का है कि वो कैसे रोप वे से लॉक को यहाँ पर किया और नीचे पहुँचा दिया। तो रोप वे के थ्रू ये करते हैं। अब उसमें क्या है, डोनाल्ड ट्रंप तो नहीं है, लेकिन डोनाल्ड टाइप का भी एक रोप वे है। दो तीन टाइप के रोप वे हैं, जो जिस टाइप की कंपनी है उसने जिस टाइप के इनमें मॉडिफिकेशन किया उसके हिसाब से इनके नाम थे। हमें ज़्यादा ध्यान नहीं देना, बस इतना समझ लो कि एयर ट्रांसपोर्ट कैसे होता है।
तो अभी तक हमने क्या किया, पेड़ों को काट लिया जंगल से और वहाँ से उन्हें खचोर के लेके आ गए हैं। कहाँ तक? एक ऐसी जगह है जहाँ पर हम इन्हें स्टोर करके रखेंगे। तो इस एरिया को जहाँ पर हम टिम्बर को स्टोर करके रखेंगे उसे क्या बोलेंगे? उसे हम बोलेंगे फॉरेस्ट डिपो या फॉरेस्ट डिपॉट। अब ये जो डिपोट या डिपो जो है ये कितने टाइप का हो सकता है, यहाँ क्या करते हैं, ये सब चीज़ें अपने मतलब की हैं। तो पहले तो हम देखें कि इसके टाइप क्या हो सकते हैं। तो एक बोल सकते हैं इसके साइज़ के हिसाब से कि एक जो छोटा साइज़ का मतलब माइनर डिपो है, या दूसरा बोलो मेजर डिपो, जहाँ बड़े बड़े साइज़ के डिपो हैं जो लगभग आधा आधा किलोमीटर लंबे हैं, तो वो है मेजर डिपो। दूसरा इनकी पोजीशन के हिसाब से, पोजीशन वाले बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले ये देखते हैं कि जैसे अपने पास ये एक बहुत बड़ा फॉरेस्ट एरिया है और ये आपके पास एक सिटी है, तो क्या किया जाएगा, ये जो फॉरेस्ट एरिया है, सपोज यहाँ पर कटिंग वर्क है वो इस एरिया में चल रहा है, इस एरिया में चल रहा है, यहाँ पर चल रहा है, यहाँ पर चल रहा है। अब यहाँ पर सबको तो एकदम नहीं पहुँचाया जा सकता है, तो क्या किया जाएगा, यहाँ एक छोटा सा एक डिपो बनाया जाएगा जिसे बोलेंगे हम फॉरेस्ट डिपो। ये जो फॉरेस्ट डिपो है इसका पर्पज़ ये कहाँ है, फॉरेस्ट के अंदर ही है, और इसका पर्पज़ है ये डिफरेंट एरिया से जो कटिंग चल रहा है उनकी जो वुड है उसे इकट्ठा करना और यहाँ पर ले आकर के वो थोड़ी कुछ लेवल तक उसे सेग्रीगेट कर लेती है कि मोटी अलग है, पतली अलग है, छोटी अलग है। तो ये कहाँ फॉरेस्ट डिपो होगा, कहाँ, फॉरेस्ट एरिया के अंदर। हम वहाँ पर क्या करेंगे, टिम्बर को थोड़ा बहुत शॉर्टनिंग कर लेंगे, उनको सेग्रीगेट कर लेंगे उनके साइज के हिसाब से, और फिर यहाँ से ट्रक भर के भेज देंगे। जो ट्रक भर के भेजा जाएगा ये इनका जो मैन है उस डिपो को जाएगा, इसे बोलते हैं हम ट्रांजिट डिपो।
यानी कि कहाँ पर होगा, ट्रांजिट डिपो को इनने भेज दिया। तो यहाँ पर जो ट्रांसपोर्टेशन होगा वो जनरली क्या होगा, अपना माइनर ट्रांसपोर्टेशन होगा, और ये ट्रांसपोर्टेशन आ जाएगा अपना मेजर के अंडर। दूसरा, अगर साइज के हिसाब से बोल दिया जाए तो ये जो डिपो है ये थोड़ा छोटा वाला होगा, माइनर डिपो होगा, और ये डिपो जो ट्रांजिट वाला होता है ये होता है मेजर। ये जो ट्रांजिट डिपो है वो एक हब का काम करता है। ये कैसे इस फॉरेस्ट एरिया से आ रहा है, इधर के भी किसी फॉरेस्ट एरिया से यहाँ पर आ रहा है, इधर के भी किसी फॉरेस्ट एरिया से इसके पास आ रहा है, तो काफ़ी अलग-अलग एरिया से ट्रांजिट डिपो के पास ये वुड जो है वो आता है। और फिर यहाँ पर उनको फिर सेग्रीगेट किया जाता है किसके हिसाब से, कि ये लकड़ी जो है उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, मतलब कौन सी इंडस्ट्री कहाँ पर है। सपोज यहाँ पर कोई एक सिटी है, यहाँ पर पेपर की कोई इंडस्ट्री है, यहाँ पर कुछ और है, तो ट्रांजिट डिपो फिर क्या करेगा, जैसे सिटी वाला है तो सिटी वाले डिपो को उसके हिसाब की लकड़ी भेज देगा, पेपर वाली इंडस्ट्री क्या है जो एरिया है वहाँ के डिपो को उसके अकॉर्डिंग लकड़ी भेज देगा, इधर वाली सिटी कोई थर्ड है उसके हिसाब से लकड़ी भेज देगा। तो इस टाइप से ट्रांजिट डिपो से फिर आगे मूव करके जाएगी और वो थर्ड स्टेप पर पहुंचेगी। ये जो डिपो होता है जहाँ पर इसको एक्चुअल में सिटी के बगल में, सिटी के अंदर डिपो होता है, और यहाँ पर लकड़ी की, की क्या लगाई जाती है, बोली, ऑक्शनिंग की जाती है। और सिटी में जो जैसे कि प्लाईवुड इंडस्ट्री वाले हैं, सौ मिलर हैं, ये यहाँ से खरीद के ले आते हैं। तो ये जो डिपो होता है इसको हम बोलते हैं सेल डिपो, जहाँ पर लकड़ी को एक्चुअल में बेचा जाता है। जो थर्ड है वो सेल डिपो है, ये है ट्रांजिट डिपो है, और ये अपना क्या है, फॉरेस्ट डिपो। तो पहला तो ये याद ये रखना है कि कौन सा डिपो कहाँ है, मतलब पोजीशन क्या है। अब इसमें साइज उनके आपको समझ में आ गए होगा। जनरली जो सेल डिपो और ट्रांजिट डिपो हैं ये मेजर होते हैं, साइज में बड़े होते हैं, और जो नीचे का जो फॉरेस्ट डिपो होता है वो थोड़ा छोटा होता है और कम कम टाइम के लिए होता है। जब तक फॉरेस्ट में कटाई कर रहे हैं तब तक ये डिपो बना है, फॉरेस्ट में कटाई बार ख़त्म, ये फॉरेस्ट डिपो ख़त्म। जबकि ट्रांजिट और जो अपने सिटी वाले जो सेल डिपो हैं ये लगभग परमानेंट से होते हैं, और परमानेंट क्या, वो परमानेंट ही होते हैं। एक बार बन गए, अगले सौ डेढ़ सौ सालों तक जब तक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एग्जिस्ट करती है इस लैंड पर वो डिपो चलते रहेंगे। अब ये जो है ये तो एक वे है। यहाँ पर हमने जो डिपो यानी कि टिम्बर को स्टोर करने का एक जो तरीका था वो था लैंड पे, ज़मीन पे। तो इसलिए हमने इसे एक कैटेगरी में और डाल सकते हैं कि ये वो सभी तीनों के तीनों डिपो हैं जो लैंड पे हैं। ऐसा भी हो सकता है कि हमने इन्हें स्टोर जो करने का काम किया वो वाटर में किया हो, तो उस केस में हम इसे बोलते हैं वाटर डिपो। तो एक दूसरी कैटेगरी भी आ जाती है, एक वो जो लैंड पे है, दूसरे वो वाटर पे है। अब एक्चुअल में हम वाटर में स्टोर क्यों करते हैं? आप बोल सकते हो कि वाटर में अगर डाल दिया तो पानी तो वो लकड़ी एब्जॉर्ब कर लेगी, वो तो सूख जाएगी, बात सही है, वो सॉरी लकड़ी ख़राब हो जाएगी।
तो बात सही है कि कई बार लकड़ी ख़राब हो जाती है, लेकिन ऐसा नहीं कि हर स्पीसीज को। देखो, जो लकड़ी ज़मीन पे होती है उसके साथ बहुत खतरे होते हैं। पहला खतरा ये होता है कि बहुत सारे जो इंसेक्ट पेस्ट हैं वो सीधे अटैक कर देते हैं। तो जब डिपो में कोई लकड़ी रखी जाती है तो उसको बहुत ज़्यादा ट्रीटमेंट दिखा देना पड़ता है, सुखाना पड़ता है सही से, क्योंकि कीड़े मकोड़ों को फंजाई के ग्रो करने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। दूसरा है, लकड़ी में होता है लिग्निन वगैरह। अब मान के चलो हम जो लकड़ी है उसे हम यूज कर रहे हैं पेपर पल्प वगैरह इंडस्ट्री में, तो वहाँ पर हम चाहेंगे कि अगर ये लिग्निन किसी तरीके से निकल जाए तो बहुत बढ़िया है। तो अगर हम इस टाइप से यहाँ डाल दें पानी में, तो यहाँ पानी में कुछ टाइम तक डली डली इसका जो लिग्निन वगैरह है या जो अदर जो कंटेंट है, गम वगैरह की चीज़ें हैं, वो धीरे धीरे पानी में घुल के कुछ निकल जाती हैं। तो इस टाइप से ज़्यादा ना सही तिनके को बोलते डूबते को तिनके का सहारा, तो उस टाइप का ये है कि कुछ तो गया। और तीसरा यहाँ पर ऐसी लकड़ी जिसे पानी पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो ऑब्वियसली जब पानी से फ़र्क नहीं पड़ता तो ज़मीन जो कीमती है उसे क्यों बर्बाद किया जाए, पानी को यूज कर लिया जाए। तो इस टाइप के डिपो की कंडीशन में हम ये वाटर डिपो को भी यूज कर लेते हैं। यूजुअली हम वाटर डिपो बीच में ट्रांजिशन वाली फंक्शन में यूज करते हैं मेनली। अब यहाँ पर देखते हैं कि आखिर डिपो में काम क्या करते हैं हम। जैसे कि अपना लैंड डिपो है तो उसमें काम क्या करेंगे। तो पहला तो होता है अपना, जैसे ये डिपो का एरिया है, यहाँ से जंगल से ट्रांजिशनल डिपो से पंद्रह बीस ट्रक भर के आ गए। तो पहला तो हम ये काम करेंगे, डिपो वाले, वो ट्रक वाले तो लकड़ी सीधे फेंक के चले जाएंगे, डिपो वाले करेंगे लकड़ी को उनकी ग्रेडिंग करेंगे, उनकी क्वालिटी के हिसाब से उनकी ग्रेडिंग की जाती है। ए ग्रेड की लकड़ी को यहाँ रखा जाएगा, बी ग्रेड की यहाँ, सी ग्रेड की यहाँ, वो भी स्पीसीज वाइज। टीक की लकड़ी ये रख दी, साल की लकड़ी ऐसी यहीं रख दी, देवदार की कहीं और रख दी। तो ये डिपो में पहला तो काम होता है कि ग्रेडिंग की जाती है। क्या करते हैं, ग्रेडिंग वगैरह का जो वर्क है वो करेंगे। ग्रेडिंग के बाद सेकंड काम क्या हो गया, ये लकड़ी जो है इसे कई बार क्या है कि लकड़ी गीली है तो उसे सुखाना पड़ता है, नहीं तो वो फट जाती है, बर्बाद हो जाती है। तो इसका काम करते हैं हम सीजनिंग का, और इसको प्रिजर्वेशन, प्रिजर्वेशन प्रिजर्व भी करना होता है क्योंकि कीड़े मकोड़े अटैक कर देते हैं, बहुत सारे इंसेक्ट अटैक कर देते हैं इस पर, तो बार्क वगैरह रिमूव करना वो भी काम करते हैं, मतलब इसको प्रिजर्व करने का। इसके बाद चौथ जो तीसरा काम है वो है कि यहाँ पर लकड़ी रखी किस लिए, बेचने के लिए। तो अब बेचने के लिए बोली लगेगी तो यहाँ पर एक कमरा बनाते हैं जिसे बोलते हैं ऑक्शनिंग हॉल। तो यहाँ पर क्या होते हैं, ऑक्शनिंग होती है, बोली लगती है। तो इनके काम है ग्रेडिंग करना, सीजनिंग, प्रिजर्वेशन करना, ऑक्शनिंग करना। अब जो अदर रिसर्च से रिलेटेड काम है वो अलग बात है, वो उनका मेन प्रायोरिटी में नहीं आते, प्रायोरिटी इनके यही तीन काम है। तो ये डिपो वाले काम करेंगे।
जनरली फॉरेस्ट में जो भी इलीगल लकड़ी कट जाती है और वो पकड़ में आ जाती है तो फिर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वालों का काम यही होता है कि उस लकड़ी को पकड़ के ट्रक पे चढ़ाओ और डिपो भेज दो, फिर इनका काम ख़त्म, डिपो वालों का काम है उसे बेचना। तो यहाँ पर जो अपना डिपो वाला काम था वो हो गया ख़त्म। अब इस पर कुछ क्वेश्चन है, जैसे कि depot where timber and other forest produce is store store pending its disposal by sale. तो मतलब वो डिपो जहाँ बेचने के लिए यानी कि डिस्पोज करने के लिए टिम्बर अभी पड़ा हुआ है उसको क्या बोलेंगे, तो क्योंकि यहाँ बेचने के लिए है तो इसे हम बोलेंगे सेल डिपो। फॉरेस्ट के अंदर होता है तो वो तो कलेक्ट, फॉरेस्ट डिपो का काम क्या होता है कि वो डिफरेंट एरिया से उसके पास टिम्बर आ रहा है, फॉरेस्ट की एरिया से, वो है फॉरेस्ट डिपो। ट्रांजिट तो बीच में है कि यहाँ फॉरेस्ट डिपो से उसके पास आ रहा है, डिफरेंट टाइप के फॉरेस्ट डिपो है। Which depot are mainly near the market, कौन सा डिपो है जो सबसे मार्केट के नियर होगा, तो ऑब्वियसली सेल डिपो होगा, क्योंकि बेचने का काम तो मार्केट में किया जाएगा और ये मार्केट के पास भी होगा। Which depot is mainly inside the forest, forest के अंदर कौन होगा, वो होगा अपना फॉरेस्ट डिपो। तो अभी स्टोरेज का काम हो गया, अब अपना काम रहेगा इनकी ग्रेडिंग का, यानी कि टिम्बर की ग्रेडिंग का। अब देखो किसी के भी है, जैसे आप इंसानों की ग्रेड करो, ये इंसान ए कैटेगरी का है या बी का है या सी का है, या जैसे अपनी सी बी एस ई है, C B S E board जो स्टूडेंट्स हैं उनकी ग्रेडिंग करता है, A grade, B grade, C grade, और उसमें भी ए में भी ए प्लस, ए नेगेटिव, इस टाइप की करें। तो ये जो ग्रेडिंग है वो किस बेस पे होगी, कुछ ना कुछ कैरेक्टर्स के बेस पे होगी। तो कैरेक्टर्स क्या लेंगे, कैरेक्टर्स होंगे कुछ ही टाइप के डिफेक्ट, जो वुड विदाउट एनी डिफेक्ट होगी उसको हम ग्रेडिंग देंगे ए में, जिसमें कुछ थोड़े बहुत डिफेक्ट होंगे उन्हें बी में, और जिसमें बहुत ज़्यादा इफेक्ट जो इफेक्ट होंगे यानी कि डैमेजेज होंगे उसे हम कर देंगे सी ग्रेड में। तो यहाँ पर क्या करना है, पहले तो हमें ये देखना कि आखिर हम ग्रेडिंग करते क्यों हैं, दूसरा देखना है कि ऐसी कौन-कौन सी जो कॉमन डिफेक्ट या टर्मिनोलॉजी है जिनके बेस पर हम ग्रेडिंग करते हैं। यहाँ पर ग्रेडिंग की कैटेगरी देख लेंगे ए बी सी। तो पहला तो अपना एम क्या है, एम यही है कि हम इनके टिम्बर की जो ग्रेडिंग है उससे हम इनकी क्वालिटी के हिसाब से इन्हें रेगुलेट कर लें। जो अच्छी क्वालिटी के उसके हमें प्राइस अच्छे मिल जाएंगे, जो कम क्वालिटी के उसके प्राइस कम मिलेंगे, उसी के हिसाब से ट्रीटमेंट देना पड़ता है मैंने। और ये आइडेंटिफाई करना कि आखिर टिम्बर में ये जो डिफेक्ट है वो आया कैसे है, जिससे कि हम उसकी जो डिफेक्ट है उसको अवॉइड कर सकें फ्यूचर के लिए। तो इस टाइप से हम काफ़ी कुछ जो अपना जो वैल्यूएबल टिम्बर का लॉस है उसे रोक सकें। अब अपना जो सेकंड पिलर आता है वो है इसकी कॉमन डिफेक्ट और टर्मिनोलॉजी। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस मुद्दे पे, क्योंकि ये जो डिफेक्ट है इन पे क्वेश्चन अक्सर आ जाते हैं।
इसमें जो डिफेक्ट हैं उनमें पहले तो वो डिफेक्ट आते हैं जो लकड़ी के सीजनिंग, मतलब लकड़ी जब सूखती है तो सूखते समय उसके साथ जो समस्याएँ हो जाती हैं उन डिफेक्ट को देख रहे हैं। उनमें सबसे पहला जो आता है उसे बोलते हैं हम चेक। चेक का मतलब क्या है? जैसे आपने अगर लकड़ी को काट दिया, यानी कि इस टाइप का फट्टा बना दिया है। अब फट्टा बनाने के बाद जब आपने इसे सूखने के लिए रखा, सीजनिंग मतलब सूखना, ड्राइंग करना, इसकी मॉइस्चर निकलना, तो इसमें क्या होगा, एक क्रैक बनना शुरू हुआ किनारे पे। लेकिन क्रैक इसके एक किनारे पे बना, अभी दूसरे किनारे पे नहीं पहुंचा है, ये एक ही किनारे पे है। तो इस टाइप के जो होते हैं इन्हें बोलते हैं हम चेक। यूजुअली जो किनारे पे हैं, एक बात और याद रखो कि जैसे अपना ये टिम्बर है, टिम्बर है, ये लॉग है, इसके ऐसे रेशे होते हैं इसमें, तो अगर ये फटेगा तो ये जो ग्रेन है इन्हीं के पैरेलल में, क्योंकि देखो ऐसे तो फट नहीं सकता क्योंकि ये धागे उसे फटने नहीं देंगे। जो ऐसे रे-, रेसेज हैं किसी लॉग को वो ऐसे थोड़ी फटने देंगे, तो जो फटेगा वो इन्हीं के लॉग के रेसे के पैरेलल में ही फटेगा। तो ये जो है अलोंग द ग्रेन अगर फटता है तो ये जब कम सा फटता है, एक ही साइड फटता है, तो हम उसे बोलते हैं चेक। लेकिन अगर ये आर पार हो जाए, इस साइड से उस साइड हो जाए, तब हम उसे बोलते हैं कि ये भाई फट चुका है, ये स्प्लिट हो गया। तो पहले आता है चेक, फिर आता है स्प्लिट। एक तीसरा और है जिसे बोलते हैं हनी कॉम्बिंग। हनी कॉम्बिंग में क्या है कि मान के चलो कोई लकड़ी है वो तेज़ी से सूखी, देखो अब अगर लकड़ी धीरे धीरे सूखती है तो क्या है, पहले उसकी बाहर की जो वुड है, मतलब जैसे कि लकड़ी है उसकी बाहर की वुड है उसने मॉइस्चर लॉस की, और उसके साथ साथ जिस स्पीड से ये कर रही है उसे थोड़ा कम सही लेकिन अंदर की भी लॉस कर रही होती है, तो कोई दिक्कत नहीं होती है। लेकिन अगर ये रैपिडली सूख रही है, ड्राइंग जो है वो बहुत ज़्यादा रैपिडली हो रहा है, तो क्या होता है कि जो वुड है वो उसकी स्ट्रेस को नहीं झेल पाती है। तो इसको क्या है कि अगर स्लोली होती तो आराम आराम से छोड़ती है और ये सिकुड़ जाती है। अब अगर तेज़ी से हुआ तो ये प्रॉपरली सिकुड़ नहीं पाई, तो क्या है कि जहाँ से वाटर मॉइस्चर हो गया वो सिकुड़ गया, तो इसके अंदर हो जाती है ऐसी स्ट्रक्चर सी बन जाते हैं, छेद सी बन जाते हैं, इनको बोलते हैं हनी कॉम्बिंग, मतलब मधुमक्खी के छत्ते जैसी इसमें ये स्ट्रक्चर सी कॉम्बिंग हो जाती है। तो ये भी क्या है, सीजनिंग डिफेक्ट है, मतलब लकड़ी के सूखने से डिफेक्ट बनता है। तो पहले आपको ये याद रखना कि ये चेक है, स्प्लिट है, हनी कॉम्बिंग है, ये तीनों सीजनिंग डिफेक्ट्स हैं। अब जैसे क्वेश्चन देख लो, separation of fibre along the grain और longitudinal surface is called. Separation of fibre, कि फाइबर सेपरेट हो रहा है अलोंग द ग्रेन. अब इसने क्या बोला, फ्लूट, फ्लूट अभी आया नहीं आपको पढ़ने को, फ्लूटेड स्टेम आपने पढ़ा था। डिके रॉट ये फंजाई करती है, आगे भी आ जाएगा। होल का मतलब छेद होना, वो मतलब नहीं है। तो यहाँ पर या तो चेक होता है या स्प्लिट होता है, कोई भी होता है अपन लगा देते। तो यहाँ पर आ गया चेक, तो ये क्या है अपना चेक और ये है स्प्लिट। अब यहाँ एक बात और याद रखो, कई बार कंफ्यूजन हो जाता है कि चेक कौन सा है या स्प्लिट कौन सा है। तो देखो जैसे अपन कुछ सामान लेते हैं तो सबसे पहले चेक करते हैं ना, तो बस वैसे ही है कि यहाँ पर सबसे पहले थोड़ा चेक किया जा रहा है कि फटेगा कि नहीं, अगर ये फट गया तो फिर फाड़ दो, बस इस टाइप का कि पहले चेक कर रहे हैं तो हल्का है मतलब चेक कर रहे हैं, पूरा फट गया मतलब स्प्लिट हो गया। इसके बाद जैसे यहाँ पर क्वेश्चन है कि honey combing occurs during, honey combing कब होता है? तो जब वो बहुत तेज़ी से ड्राइंग हो, बहुत तेज़ी से एकदम सूखे लकड़ी, तब ये हनी कॉम्बिंग जैसी स्ट्रक्चर बन जाती है। अब इसमें आगे चलते हैं, दूसरा मुद्दा आता है इंसेक्ट का। ये कीड़े हैं, जैसे कि अपना स्टेम बोरर था, हार्टवुड बोरर था, तो ये इंसेक्ट क्या करेगा, इसके अंदर जाएगा लकड़ी के अंदर और वो खा खा लेगा। तो अपना स्टेम बोरर जो था हार्ड, उसमें साल heartwood borer, heartwood borer जो था वो यही तो कर रहा था, स्पाइनी कॉर्निस। दूसरा आपने बर्ड्स के देखे होंगे, कुछ है वुड पैकर जो बर्ड होती है वो वहाँ पर चोंच मारती रहती है टक टक टक, और वो होल कर देती है। तो इस टाइप से होल करने वाली कौन है, इंसेक्ट भी हैं और बर्ड्स भी हैं। तीसरा यहाँ पर कुछ फंजाई वाले देख लेते हैं। फंजाई क्या करेगा, डिके करेगा। देखो एक तो काम करती है रॉटिंग का, रॉट मतलब उसे ख़त्म कर देना। ये रेड रॉट पढ़ा था आपको फॉरेस्ट पैथोलॉजी में आपने जो पढ़े थे, white rot, red rot, brown rot. तो रॉटिंग का मतलब वो उसे खा जाएगा, उसकी जो हार्ट और जो हार्टवुड थी ये वाली जो है ये क्या है, रॉटिंग है। जैसे यहाँ पर ब्राउन रॉट या वाइट रॉट है तो वो पर्पज वही है। रॉटिंग का मतलब कौन करेगा, फंजाई करेगा। बस इतना याद रखो कि रॉटिंग कौन करता है, फंजाई करती है, रॉटिंग या डिके। दूसरी फंजाई एक काम और करती है, कुछ जगह क्या है कि जैसे फंजाई लग गई, आपने कभी देखा हो आपके जो कपड़े होते हैं कई बार फंजाई उन पर ग्रो कर जाती है, आप उन्हें कितना भी साबुन से धुल दो लेकिन उन पर वो दाग रह जाते हैं। वो उसने क्या किया कि जो कुछ केमिकल जो रिलीज किए उसने आपकी जो शर्ट की जो सेलुलोज था उसके साथ रिएक्ट करके उस पर स्टैन दे दिया, कलर दे दिया। तो फंजाई जो है वो उसने उसकी जो वो उससे स्ट्रेन आया जो स्टोर था उसके साथ रिएक्ट करके।
अब क्योंकि जो स्ट्रेन जो कलर आ जाता है, ये अगर सपोज आपकी लकड़ी वाइट है उस पर कोई अजीब टाइप का कलर आ गया, तो पहले ये तो हुआ करता था कि कलर आ गया मतलब अब इसकी मार्केट वैल्यू नहीं है। जैसे आपके पास अगर कोई सफ़ेद प्रिंटर है उस पर अगर थोड़ी मिट्टी धूल गंदे गंदगी जैसे दाग लग जाए तो फिर उसको वो वैल्यू नहीं मिलती है जो मिलनी चाहिए। वहीं ब्लैक वाला है उस पर दाग वो छुप से जाते हैं तो वो सेकेंड हैंड के भी प्राइस अच्छे मिल जाते हैं। तो इस टाइप से फंजाई क्या करेगा, या तो रॉटिंग कर देगा या डिके कर देगा। इंसेक्ट क्या कर देंगे, अपने होल कर देंगे। इसके बाद एक और डिफेक्ट होता है जिसे बोलते हैं फ्लूटेड स्टेम। ये ऐसा होता है जैसे बांसुरी है, बांसुरियों को मिला के एक गट्ठा बना दिया गया हो फ्लूटेड स्टेम का। ये कोई इंसेक्ट पेस्ट का नहीं है, ये जेनेटिकल है। बहुत सारे ट्री हैं जो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के जिनमें ये हो जाता है। अपना जो अर्जुन है, टर्मिनलिया अर्जुना, उसमें भी कई बार ये ग्रो कर जाता है। और एक है टैपरिंग। टैपरिंग मतलब क्या है कि प्लांट जो है वो नीचे से ऊपर जाता है तो उसका जो स्टेम डायमीटर वो घटता है, तो यह है टैपरिंग। तो टैपरिंग भी कॉमन अपने लिए तो डिफेक्ट ही है, क्योंकि कॉमर्शियल वालों के लिए उन्हें तो ऐसा चाहिए बिल्कुल राउंड। इस पे क्वेश्चन देख लेते हैं, फिर आगे चलते हैं। ब्राउनिंग, ब्राउनिश या light grey patch, light grey patch या brownish patch found on wood is called. लकड़ी जो है उस पर ब्राउन कलर के या लाइट ग्रे कलर के कुछ पैच हैं, धब्बे हैं, तो उसे हम क्या बोलेंगे? तो देखो फ्लूटेड का मतलब नहीं है, होल का आप समझ में आ गया होगे, होल का मतलब नहीं है, तो ये क्या है, रॉड या डिके, फंजाई ने किया ये। इसके अलावा और क्या होते हैं, एक होता है इन बार्क और दूसरा होता है नॉट. ये इन बार्क का मतलब क्या होता है कि यूजुअली जो अपना लकड़ी है उसमें बार्क जो है उसके आउटर साइड में ही होती है, उसके इनर साइड आपको कुछ बार्क नहीं मिलेगा, इनर साइड बिल्कुल बढ़िया टाइप का टिम्बर मिलता है। लेकिन कभी-कभी क्या होती है कि जो इनका जो ग्रोथ फेज है उसमें कोई इफेक्ट आ गया, उसका कुछ डैमेज वगैरह हो गया था इस साइड में, तो इस साइड का जो टिश्यू था वो प्रॉपरली ग्रोथ नहीं कर पाया, तो ये ग्रोथ कर करके क्या होगा, ये जो साइज का है वो उसे कवर कर लेगा इस साइड का ग्रो करके। तो इस टाइप से जो बार्क वाला पार्ट है वो लॉग के अंदर आ जाता है। अब क्योंकि बार्क वाला पार्ट अगर आपने इसके कुछ भी बना दिया, ये बार्क वाला पार्ट तो भाग जाएगा, भाग जाएगा। तो अगर आपने इसके सपोज स्लैब बनाए थे तो वो स्लैब में बीच में होल आ गया और वो बर्बाद हो गया। तो ये इन बार्किंग भी एक डिफेक्ट है, इससे अपने जो वुड है उसकी जो मार्केट वैल्यू है वो गिर जाती है। दूसरा होता है गांठ। जैसे कि गांठ का मतलब क्या है, आपने पता है कि हम टिम्बर में नेचुरल प्रूनिंग करते रहे हैं। क्यों करते हैं आर्टिफिशियल प्रूनिंग, क्यों करते हैं? क्योंकि अगर यहाँ की ये ब्रांच है जितनी ज़्यादा बढ़ेगी वो यहाँ पर फाइबर का एक गुच्छा बना लेती है।
जिसे बोलते हैं नॉट. ये नॉट के साथ ये है कि ये आसपास के फाइबर से बहुत अच्छी तरह से कई बार जुड़ती नहीं है तो ये अलग हो जाती है। तो जैसे यहाँ पर अगर बोला लाइव नॉट मतलब ये ज़िंदा है, ये इसके साथ साइड वालों के साथ अच्छी तरह से जुड़ी है, जब ये सूख जाएगी, डेड हो जाएगी तो बिल्कुल अलग निकल जाती है और वहाँ पर अपन को जो फट्टा सा होगा उसमें जब ये नॉट वाला पार्ट जब निकल जाता है तो यहाँ पर एक होल बन जाता है। तो इस टाइप से हम लाइव नॉट और डेड नॉट दो टाइप के होते हैं, लेकिन ये नॉट भी एक डिफेक्ट है। अब आते हैं इसमें अगला सेक्स। ये सेक हैं वो बिल्कुल ऐसे ही हैं जैसे अपन सेकिंग करते हैं मिल्क और वगैरह जो बॉर्नवीटा वगैरह कुछ जो भी मिलाते हैं बचपन में, तो वो सेकिंग करते हैं। तो बस वैसे ही समझ लो कि अगर टिम्बर को सेक कर दोगे तो क्या होगा, टिम्बर रैप्चर होगा, अंदर से फटेगा। जो क्रैक या स्प्लिट जो बताया था यहाँ पर देखो, ये जो मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में, ये जो चेक था स्प्लिट था, ये अपना चेक और स्प्लिट, ये किसका बताया था, ये ये बताया था आपको साउंड टिम्बर का। ये जो है सीजनिंग सूखते समय, और ये पूरा पूरा कटा हुआ टिम्बर है। लेकिन ये ऐसी कंडीशन जब ओरिजिनल टिम्बर में हो, जैसे कि यहाँ पर जहाँ आपका पूरा का पूरा जो लॉग है वो अभी तक लॉग रखा हुआ है और लॉग में इस टाइप की कंडीशन होती है, उसे हम बोलते हैं सेक। सेक में क्या होगा, इसके चार टाइप हैं, आपको पता है कि इसमें जो है वो एनुअल रिंग ऐसी होती हैं। पहला तो यह है कि जो क्रैक है, अगर मान के चलो सुखा रहे हैं लकड़ी को और वो सही तरीके से नहीं नहीं हुई, तो क्या होगा कि वो बाहर से क्रैक होना शुरू होती है, क्योंकि बाहर का पार्ट ने लकड़ी को ने जो मॉइस्चर है उसे लॉस कर दिया है, लेकिन अंदर की ने नहीं किया, तो बाहर की ने जिसने कर दिया उसका साइज सिकुड़ता है, अंदर की सिकुड़ नहीं रही तो वो क्या होगा, फटने लगेगी। तो वहाँ पर आ जाते हैं क्रैक, और ये क्रैक बाद में है वो अंदर की तरफ बढ़ते हैं। तो इस टाइप से अगर ये क्रैक बढ़ते जाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये बन जाते हैं स्टार जैसी स्ट्रक्चर, जो अपन ऐसे स्टार नहीं बनाते हैं। तो ये जैसे एक है, अब यहाँ पर भी क्या बनेगा, ये इसको ले लो एक दो तीन, अब बस ये पाँच की जगह यहाँ पर सात आठ बन गए। तो ये होता है स्टार जैसी, इसलिए इसे बोलते हैं स्टार सेक। कभी कभी जो इसके सीजनिंग में ही दूसरा आ जाती है कि अगर ये स्टार जैसा ना बन पाए तो ये जो रिंग है, एनुअल रिंग्स जो है वो सेपरेट हो जाती हैं। तो मतलब ऐसा लगता है पाइप के अंदर पाइप वो भी अलग-अलग से हो गए, तो इसको हम बोलते हैं रिंग सेक। तीसरा है जिसे हम हार्ट सेक बोलते हैं, क्योंकि सेंटर वाला पार्ट क्या है, हार्टवुड, यहाँ पर जहाँ आउटर पार्ट से स्टार्ट हुए थे उसे बोला था स्टार, जहाँ अंदर से ही बाहर की तरफ जाए उसे हम क्या बोलते हैं, हार्ट सेक, यानी कि हार्टवुड, हार्टवुड से स्टार्ट होता है। इसके पीछे रीजन यही है कि जब पेड़ जो अपना वो बहुत पुराना है तो पुराने की वजह से क्या है कि इसका बाहर का तो पार्ट अच्छा है लेकिन यहाँ पर ज़्यादा ही पुराना हो गया, डिके जैसी कंडीशन में पहुँच गया। तो कई बार क्या होता है काटने के बाद ये मॉइस्चर थोड़ा जल्दी ही छोड़ देता है, फंजाई वंजाई का इफेक्ट पड़ गया तो यहाँ से क्रैक बाहर की तरफ बनना शुरू हो जाता है, तो इसे हम बोलते हैं हार्ट सेक। अब जैसे कि यहाँ पर रिंग सेक था, इसमें ये पूरी रिंग में बना था, अगर ये पूरी रिंग में ना बन के कहीं कहीं बीच बीच में बन जाए तो हम उसे बोलते हैं कप सेक। तो इस टाइप से वुड में ये जो टिम्बर लॉग है उसमें चार टाइप के सेक बनते हैं। ये चारों को ही याद रख लेना कौन कौन सा टाइप कौन कहाँ से होता है। स्टार शेप बाहर से होगा, हार्ट, हार्ट सेक बिल्कुल हार्टवुड से शुरू होगा, रिंग सेक एनुअल रिंग के, के पैरेलल में होगा, और रिंग सेक का जो छोटा फॉर्म है वो है कप सेक। अब यहाँ पर जो हमने जो कॉमन डिफेक्टिव टर्मिनोलॉजी है उसे पढ़ ली है। अब इसके बाद अपना आएगा अब मेन मुद्दा, वो है ग्रेडिंग। ग्रेडिंग के केस में कहने का मतलब क्या है कि हम इन डिफेक्ट के बेस पर टिम्बर को ग्रेड करेंगे। अब अपने पास बेसिकली दो चीज़ें आती हैं, एक तो आते हैं अपने पास लॉग, लॉग मतलब सीधा बड़े-बड़े टिम्बर के लॉग, दूसरे जो छोटे-छोटे होते हैं पोल वगैरह बोलते हैं, पोल या पो, पोस्ट्स, ये क्या है छोटे पार्ट होते हैं, छोटे मोटे जो ब्रांचेज हैं, साइड ब्रांचेज हैं, उनको इकट्ठा करके रख दिया जाता है। तो अगर टिम्बर की बात की जाए, क्योंकि दोनों ही को इसी टाइप से करते हैं, चाहे पोल पोस्ट हो या लॉग को, लेकिन हमारा जो बेसिकली प्रायोरिटी तो लॉग का ही होती है। तो लॉग की ग्रेडिंग की जाए तो उसे तीन टाइप से कैटेगरी में डिवाइड करते हैं, ग्रेडिंग ए, ग्रेडिंग बी, यानी कि class A, class B, class C. अब इसकी बहुत सारी चीज़ें चलेंगी, इसमें क्या करना है तो अपने के पास क्या है कि कुछ क्राइटेरिया है। क्राइटेरिया क्या है, क्राइटेरिया किसी को आपको याद नहीं रखना है। पहला है जैसे कि कर्वेचर, बस बेसिक समझो कि है क्या कर्वेचर का मतलब कि ये जैसे स्टेम है, इनका कहना है कि लगभग ये हमने 10 मीटर का ले लिया या 10 फीट का हमने लॉग लिया, तो ये 10 फीट में ज़्यादा से ज़्यादा इसका जो टॉप है, अगर ये हॉरिजॉन्टल एक्सेस है तो ये पेड़ है ना ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ से हल्का झुके, मतलब इसके बीच का जो झुकाव है इसका हॉरिजन से, ये ज़्यादा से ज़्यादा कितना हो सेवन सेंटीमीटर तक का, मतलब ज़्यादा टिम्बर टिल्ट ना हो। इसका कितना है कि वही 15 सेंटीमीटर तक का है ये, और ये है वो 15 सेंटीमीटर से ऊपर का, मैं थोड़ा ज़्यादा ही टेढ़ा करके बना रहा हूँ लॉक को, तो ये कर्वेचर इसका ज़्यादा है।
तो इस टाइप से है कि जिसका कर्वेचर कम है, जिसका ज़्यादा है और बहुत ज़्यादा है। दूसरा टेपरिंग की रेट है कि तीन मीटर यानी कि दस फीट का ले लो, उसमें लगभग बीस सेंटीमीटर टेपरिंग होती है, इसमें पच्चीस होती है और इसमें उससे ज़्यादा होती है। अब आपको ये चीज़ें याद नहीं रखनी कि कितनी टेपरिंग होगी, कर्वेचर कितना होगा, फ्लूटेड कितना है, या उसके एंड में क्रैक वगैरह है कि नहीं है, सरफेस में क्रैक है कि नहीं है, लाइव नॉट कितनी है, डेड नॉट कितनी, और भी क्राइटेरिया है इसके। आपका इसका पर्पज़ केवल ये देखना है कि ये देख लो कि किस टाइप के क्राइटेरिया है। ए वाला वो होगा जिसमें ये क्राइटेरिया लगभग ना के बराबर होंगे, बी में वो मीडियम में होगा और सी सबसे ज़्यादा ख़राब कैटेगरी में होगी। तो यहाँ पर देख लिया जाए तो ए जो है वो लगभग free from all major defect, उसके पास sorry free from all defect, जो ए होगा जिसे अपन क्लास ए बोलते हैं, वो लगभग जितने भी डिफेक्ट हैं उनसे फ्री होगी। बी कैटेगरी में होंगे उनके कोई मेजर डिफेक्ट नहीं होगा, थोड़े बहुत डिफेक्ट चलेंगे, और सी में तो लगभग ज़्यादातर डिफेक्ट ही होते हैं। अब इसमें ज़्यादा चीज़ें आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, खासकर ये टेबल को तो बिल्कुल याद रखने की ज़रूरत नहीं है, हमें कॉस्ट इफेक्टिव नहीं है। अब यहाँ पर जैसे क्वेश्चन आया था आई सी आर 2019 का है, ये 2019 का है, 2000 है। While grading timber which of the following defect are taken into consideration, कि कौन सा डिफेक्ट में हम कंसीडर करते हैं। अब यहाँ पर बोला इन्होंने कि लॉग की लेंथ को करते हैं, ठीक है, बाद लॉग की टेपरिंग करते हैं और लॉग के डायमीटर को, तीनों ही सही है। अब इन्होंने बोला चेक है, डिके, फ्लूट, नॉट. हाँ देखो फ्लूट और नॉट को तो हम करते हैं क्योंकि इनका फ़र्क होता है, लेकिन ये चेक को भी कर लेते हैं, लेकिन डिके है बिल्कुल किया जाता है, बात सही है, डिके को किया जाता है, लेकिन चलो ठीक है, ये भी डिके पे थोड़ा देखना पड़ेगा, ये इतना मेजर नहीं है। ग्रेन, ग्रेन का कोई मुद्दा नहीं है, ग्रेन की साइज कैसी है, जो उसके अंदर टिम्बर जो है उसके अंदर जो रेशे नहीं होते हैं वो रेशे की बोला जा रहा है, उन्हें ग्रेन, ग्रेन बोलते हैं। क्वांटिटी ऑफ सैपवुड, ये सैपवुड कितना है और हार्डवुड कितना है, इससे अपन ग्रेडिंग नहीं करते हैं। Straightness, surface crack, curvature, straightness surface crack यानी कि सरफेस पे जो क्रैक है उनमें की कितनी लंबे टाइम तक वो क्रैकनेस है, तो भाई ये तो कोई मुद्दा ही नहीं है, हमें तो ये चाहिए ही नहीं है, तो ये अपना हट जाएगा। अब अपने ऑप्शन आते हैं ए और बी। तो अब क्योंकि ये चेक, डिके, फ्लूट है, ये थोड़ी माइनर चीज़ें हैं, फ्लूट कई बार हो सकते हैं, तो अपन थोड़ी बहुत फ्लूट तक परमिट करते हैं, इसलिए अपना जो मेन आंसर आएगा वो अपन लॉग लेंथ है, लॉग की टेपरिंग और लॉग डायमीटर इसी पे रखेंगे। क्योंकि देखो यहाँ पर ऐसा नहीं कि एक, एक वो है जिनमें फ्लूट है, दूसरे में फ्लूट नहीं है, तीसरे में बहुत फ्लूट है, ऐसा चीज़ें नहीं चलती है। बेसिकली अपन लॉग को जो मार्केट वैल्यू है वो कोई भी फ्लूट या नॉट के हिसाब से नहीं देखता, वो सबसे पहले यही देखता है कि लॉग कितने बड़े-बड़े हैं और उसमें रेट ऑफ टेपरिंग कितनी है, जिससे उसके फट्टे कितने निकलेंगे।
डिफेक्टिव सेकेंड स्टेप पे देखे जाते हैं। तो अपना आंसर आएगा ए। यहाँ पर अपना ये वाला जो पार्ट था ये कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद क्या आएगा, ये आने आ रहा है वुड की सीजनिंग, लकड़ी को सुखाना, जो बहुत ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है और पॉसिबल है कि आपका एक क्वेश्चन राजस्थान में आएगा ही आएगा। ऐसा कोई एग्जाम नहीं होता है अभी तक Forestry का जिसमें वुड सीजनिंग से और वुड के प्रिजर्वेशन से क्वेश्चन ना आए हों। दो चैप्टर हैं और दोनों से एक एक क्वेश्चन आता ही है। इससे जो वुड की जो अभी डिफेक्ट पढ़े थे इससे भी क्वेश्चन आते रहते हैं कई बार, बट उस वो अगले वाले पार्ट से ज़्यादा आने के चांस उन पर तो आते ही आते हैं, तो उसे।